आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं का प्रदर्शन, लगाया वादा खिलाफी का आरोप। पूरे jharkhand से जुटी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाएं बुधवार को मोराबादी मैदान में जुटी। इसके बाद मार्च किया। प्रशासन ने इन्हें राजभवन के समीप ही रोक दिया, जहां पर इन्होंने प्रदर्शन किया। jharkhand राज्य आंगनबाड़ी सेविका सहायिका संघ के बैनर तले आयोजित इस कार्यक्रम को jharkhand राज्य अनुबंध कर्मचारी महासंघ ने भी समर्थन दिया। सेविका और सहायिकाएं हाथ में आंगनबाड़ी सेविका को महिला पर्यवेक्षिका की बहाली में आरक्षण, उम्र सीमा में छूट, विषय और शैक्षणिक योग्यता की अनिवार्यता को शिथिल करने, केंद्रांश मानदेय मद की राशि में वृद्धि, हर महीने 5 तारीख को मानदेय देने आदि की तख्तियां ली हुई थीं। सेविकाओं ने कहा कि नियमावली में सरकार ने बड़ी बड़ी बातें, नियम और शर्तें सेविका सहायिकाओं के लिए कही थी, लेकिन कोई भी नियम और शर्तें धरातल पर अब तक नहीं उतर पाई। सरकार ने नियमावली में वादा किया था कि महिला सुपरवाइजर की नियुक्ति में 25% सेविकाओं को प्राथमिकता दी जाएगी, लेकिन jharkhand राज्य कर्मचारी चयन आयोग के विज्ञापन में इसकी अनदेखी। एंटी करप्शन ब्यूरो की बड़ी कार्रवाई, घूस लेते रंगे हाथ धराए क्लर्क और जेई। jharkhand में बुधवार को एंटी करप्शन ब्यूरो ने 2 ऑफिस में छापेमारी की। टीम ने घूस लेते हुए एक क्लर्क और जूनियर इंजीनियर को रंगे हाथ पकड़ा है। दोनों आरोपी नौकरी दिलाने के नाम पर घूस ले रहे थे। वहीं क्लर्क पर नौकरी के नाम पर पैसे लेने के आरोप में यह कार्रवाई की गई है। कई घंटे की पूछताछ के बाद आरोपी के पास से सीबीआई टीम ने 30,000 रुपये बरामद भी किए। यह घटना रामगढ़ के सेंट्रल कोल फील्ड परियोजना कार्यालय में बुधवार सुबह सीबीआई और एसीबी की टीम ने संयुक्त रूप से छापेमारी की। शुरुआती खबरों को माने तो आरोपी ने पैसों को एक फाइल में छिपा कर रखा था। jharkhand में आयुष्मान भारत की सूची से हटाए गए 78 हॉस्पिटल। jharkhand में आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना में फर्जीवाड़ा करने वाले 400 से भी अधिक हॉस्पिटलों के खिलाफ कार्रवाई शुरू की गई है। प्रशासन द्वारा की गई कार्रवाई में 78 अस्पतालों को गड़बड़ी करने के आरोप में डी इम्प्लांट अस्पतालों से लगभग 1 करोड़ रुपए जुर्माना वसूला गया है, जबकि 250 से अधिक अस्पतालों को शो कॉज दिया गया है। एक अस्पताल संचालक के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कराई गई है। मीडिया की खबरों को माने तो 2 महीने पहले लोकसभा में पेश सीएजी की रिपोर्ट में भी jharkhand के अस्पतालों में बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़े का खुलासा किया गया था। jharkhand में दूध उत्पादन करने वाले पशुपालकों को 3 रुपये प्रति लीटर मिलेगी प्रोत्साहन राशि।
jharkhand में दूध पर पशुपालकों को प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। इसको लेकर jharkhand के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने बड़ी घोषणा की है। घोषणा को माने तो jharkhand के पशुपालकों को प्रति लीटर दूध पर 3 रुपये की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren ने बुधवार को पलामू में मेधा डेयरी प्लांट का उद्घाटन किया। इस अवसर पर jharkhand के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा कि पशुपालकों को 90% अनुदान पर पशु उपलब्ध कराए जाएंगे। उन्होंने कहा कि पिछली सरकार ने इसे लटका कर रखा था। jharkhand में 5 लाख लीटर दूध उत्पादन का लक्ष्य है। मंत्री ने कहा कि जब खेती करनी थी तो बारिश नहीं हुई और अब बारिश हो रही है। इस बारिश से रबी की फसल को नुकसान होगा। दुग्ध उत्पादन वैकल्पिक आय का साधन है। मौके पर मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा कि पलामू क्षेत्र की पहचान बदल रही है। पलाश और लाह का उत्पादन कम हो रहा है। लाह और पलाश को पुनर्जीवित करने की जरूरत है। jharkhand के पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों का सचिवालय घेराव पुलिस ने रोका। अपनी मांगों को लेकर पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ लंबे समय से राजभवन के समक्ष धरना पर बैठे हुए थे। बुधवार को वे सरकार तक अपनी आवाज़ पहुंचाने के लिए घेराव करने पहुंचे। जुलूस की शक्ल में निकले पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों को पुलिस धुरवा गोल चक्कर के समीप ही रोक रही। हालांकि वे आगे बढ़ने की कोशिश करते रहे। इस संबंध में संघ की ओर से कहा गया कि हम लंबे समय से अपनी 5 सूत्री मांग सरकार तक पहुंचाना चाह रहे हैं, लेकिन सरकार इस पर ध्यान नहीं दे रही है। सरकार हमारी मांग मानने को तैयार नहीं है। संघ का कहना है कि जब तक हमारी मांगों पर विचार नहीं होता है तब हम मानने वाले नहीं हैं। देश भर में खुलेंगे नए 401 एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय। देश भर में नए 401 एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय खुलेंगे। इसकी जानकारी केंद्रीय जनजातीय कल्याण मंत्री अर्जुन मुंडा के द्वारा दी गई है। मीडिया की खबरों को माने तो इन नए स्कूलों में 38,000 शिक्षक और कर्मचारियों की भर्ती होगी। अर्जुन मुंडा ने स्कूलों के खुलने और उनमें शिक्षकों की भर्ती की जानकारी देहरादून के महाराणा प्रताप स्पोर्ट्स कॉलेज में एक फंक्शन के दौरान दी। इस राज्य में वर्तमान में लगभग 4 एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल विद्यालय चल रहे हैं। बता दें कि एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय भारत में निःशुल्क आवासीय विद्यालयों की एक सीरीज है। इनकी स्थापना एक सरकारी पहल के तहत की गई थी, जिसका उद्देश्य दूर दराज के क्षेत्रों में अनुसूचित जनजाति के छात्रों को गुणवत्तापूर्ण मिडिल और हाई स्कूल शिक्षा प्रदान करना है।
इस दिन जारी हो सकता है पीएम किसान की 15वीं किस्त। सरकार के द्वारा अभी तक 14 किस्त किसानों के लिए जारी कर दी गई है। अब 15वीं किस्त को लेकर बड़ा अपडेट सामने है। मीडिया की खबरों को माने तो केंद्र सरकार इसी साल नवंबर या दिसंबर में पीएम किसान सम्मान निधि योजना का राशि किसानों के अकाउंट में भेज सकती है। हालांकि इसे लेकर केंद्र सरकार की ओर से अभी तक कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से जुड़े किसानों के दस्तावेजों की भी जांच की जा रही है। इसके तहत गलत तरीके से पैसा लेने वाले किसानों पर कार्रवाई भी की जा रही है। पीएम किसान योजना के लिए अगर अभी तक आपने आवेदन नहीं किया है तो अभी भी आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने के लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल वेबसाइट pmkisan.gov.in/ पर जाना होगा। एशियन गेम्स में भारत ने रचा इतिहास, 72 साल पहले बार ऐसा कमाल। भारतीय खिलाड़ियों ने एशियन गेम्स 2023 में रिकॉर्ड तोड़ प्रदर्शन करते हुए इतिहास रच दिया। खेल के 72 वर्षों के इतिहास में भारत ने पहली बार ऐसा खेल दिखाया है जिसने नया कीर्तिमान स्थापित कर दिया। भारतीय खिलाड़ियों द्वारा खासकर एथलीट ने इस बार बेहद ज़बरदस्त खेल दिखाया है। खेल के 11वें दिन भी भारत का जलवा एशियन गेम्स में जारी है और इसी दम पर नई इबारत लिखी गई। एशियन गेम्स 2023 में भारतीय दल अब की बार 100 के पार का लक्ष्य लेकर चीन पहुंचा। हांगझोउ में खेले जा रहे एशियन गेम्स में भारत का प्रदर्शन 11वें दिन तक 70 से ज़्यादा मेडल तक पहुंच गया। इस बार के खेल में पिछले 72 सालों में भारतीय टीम के खाते में सबसे ज़्यादा पदक आ चुके हैं। खेलों के इतिहास में टीम इंडिया का यह सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन हो चुका है। 1951 में पिछले एशियन गेम्स में भारत के लिए इतने पदक आए थे, उसे 2023 खिलाड़ियों ने पीछे छोड़ दिया। यूजीसी ने जारी की 20 फर्जी कॉलेजों की सूची। ऐसे कॉलेजों के बारे में और छात्रों और अभिभावकों के बीच जागरूकता पैदा करने के लिए जिनके पास डिग्री प्रदान करने की शक्ति नहीं है या जिनके द्वारा दी गई डिग्री की मान्यता नहीं है, यूजीसी ने फर्जी कॉलेजों की एक सूची जारी की है। मीडिया की खबरों को माने तो यूजीसी के संज्ञान में यह आया था कि कई संस्थान यूजीसी अधिनियम 1956 के प्रावधानों के विपरीत डिग्री बांट रहे थे और ऐसे विश्वविद्यालयों संस्थानों द्वारा प्रदान की गई डिग्री उच्च शिक्षा एवं रोजगार उद्देश्य से मान्यता प्राप्त या नहीं या मान्य नहीं होगी। यूजीसी ने 20 फर्जी कॉलेजों की सूची जारी की है। अधिकारियों ने छात्रों और अभिभावकों से अनुरोध किया है कि वे उच्च शिक्षा के लिए नामांकन लेने से पहले मान्यता प्राप्त संस्थानों के साथ साथ फर्जी संस्थानों के बारे में जानकारी के लिए यूजीसी की वेबसाइट पर ज़रूर विजिट करें।
मोदी कैबिनेट का बड़ा फैसला, उज्ज्वला योजना में अब मिलेगी 300 रुपये की सब्सिडी। मोदी सरकार ने केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में बड़ा निर्णय लिया है। केंद्रीय कैबिनेट के इस फैसले की जानकारी केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने दी। उन्होंने कहा कि सरकार ने उज्ज्वला योजना वाले सिलेंडर की सब्सिडी बढ़ाने का निर्णय लिया है। सरकार ने सब्सिडी को 200 रुपये से बढ़ाकर 300 रुपये कर दिया है। उज्ज्वला योजना में 9.59 करोड़ परिवारों को मोदी सरकार ने गैस सिलेंडर दिए हैं। गरीब महिलाओं को गैस सिलेंडर मिलने से धुएं से निजात मिली है, लेकिन सब्सिडी न मिलने के कारण 1.18 करोड़ परिवारों ने कोई सिलेंडर नहीं खरीदा था। विपक्ष लगातार इसका मुद्दा बनाकर मोदी सरकार पर हमलावर था। 2023 में राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम को मिलाकर 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव है। उज्ज्वला योजना में सरकार ने पहले 200 रुपये तक सब्सिडी कर दी थी, लेकिन अब 100 रुपये और बढ़ाकर 300 रुपये तक सब्सिडी कर दी है। बता दें कि मोदी सरकार के इस फैसले को चुनाव से जोड़कर देखा जा रहा है।